हर दिन पावन श्रृंखला की आज 13 जून की कड़ी में आइए स्मरण करते हैं ओबरी युद्ध के नायक राजा बलभद्र सिंह चहलारी को उनके बलिदान दिवस पर। भारत माँ को दासता की बेड़ियों से मुक्त कराने के लिए देश का कोई कोना ऐसा नहीं था जहाँ छोटे से लेकर बड़े तक, निर्धन से लेकर धनवान तक, व्यापारी से लेकर कर्मचारी और कवि, कलाकार, साहित्यकार तक सक्रिय न हुए हों। यह बात और है, किसी को इस संग्राम में सफलता मिली तो किसी को निर्वासन और वीरगति। चहलारी उत्तर प्रदेश के बहराइच के 18 वर्षीय जमींदार बलभद्र सिंह ऐसे ही वीर थे। उनके पास 33 गांवों की जमींदारी थी। उनकी गाथाएँ आज भी लोकगीतों में जीवित हैं।
अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब अवश्य कर लें, जिससे कि आपको प्रतिदिन इसी प्रकार की अच्छी जानकारी मिलती रहे।
अठारह में जब भारतीय वीरों ने मेरठ में युद्ध प्रारंभ किया तो अंग्रेजों ने सब ओर भारी दमन किया। अवध के नवाब वाजिद अली शाह की गिरफ्तारी के बाद उनकी बेगम हजरत महल ने लखनऊ छोड़कर राजा हरदत्त सिंह (बौड़ी) के गढ़ को केंद्र बनाया। उन्होंने वहाँ अपने विश्वासपात्र राजाओं, जमींदारों तथा स्वाधीनता सेनानियों की बैठक बुलाकर सबको इस महासंग्राम में कूदने का आह्वान किया। अपने छोटे भाई छत्रपाल सिंह के विवाह के कारण बलभद्र सिंह इस बैठक में नहीं आ पाए। बेगम ने उन्हें बुलाने के लिए एक विशेष संदेशवाहक भेजा। इस पर बलभद्र सिंह बारात को बीच में ही छोड़कर बौड़ी आ गए। बेगम ने उन्हें सारी योजना बताई, जिसके कारण सब राजा अपनी सेना लेकर महादेवा बाराबंकी में एकत्र होने थे। बलभद्र सिंह ने इसमें पूरी सहमति व्यक्त की और अपने गाँव लौटकर सेनाओं को एकत्र कर लिया। राजा बलभद्र सिंह सेना के साथ प्रस्थान करने लगे तो वे अपनी गर्भवती पत्नी के पास गए। वीर पत्नी ने उनके माथे पर रोली अक्षत का टीका लगाया और अपने हाथ से कमर में तलवार बांधी। इसी प्रकार राजमाता ने भी बेटे को आशीर्वाद देकर अंतिम सांस तक अपने वंश और देश की मर्यादा की रक्षा करने को कहा। बलभद्र सिंह पूरे उत्साह से महादेवा जा पहुँचे। महादेवा में बलभद्र सिंह के साथ ही अवध क्षेत्र के सभी देशभक्त राजा एवं जमींदार अपनी सेना के साथ आ चुके थे। वहाँ राम चबूतरे पर एक सम्मेलन हुआ, जिसमें सबको अलग अलग मोर्चे सौंपे गए। बलभद्र सिंह को नवाबगंज के मोर्चे का नायक बनाकर बेगम ने शाही चिन्हों के साथ राजा की उपाधि और सौ गाँवों की जागीर प्रदान की। बलभद्र सिंह ने सोलह हजार सैनिकों के साथ मई उन्नीस सौ अट्ठावन के अंत में ओबरी नवाबगंज में मोर्चा लगाया।
वे यहाँ से बढ़ते हुए लखनऊ को अंग्रेजों से मुक्त कराना चाहते थे। उधर अंग्रेजों को भी सब समाचार मिल रहे थे। अतः ब्रिगेडियर होप ग्रांट के नेतृत्व में एक बड़ी सेना भेजी गई, जिसके पास तोपखाने से लेकर अन्य सभी आधुनिक शस्त्र थे। तेरह जून को दोनों सेनाओं में भयानक युद्ध हुआ। बलभद्र सिंह ने अपनी सेना को चार भागों में बांटकर युद्ध किया। एक बार तो अंग्रेजों के पांव उखड़ गए, पर तभी दो नई अंग्रेजी टुकड़ियां आ गई, जिससे पासा पलट गया। कई जमींदार और राजा डर कर भाग खड़े हुए, पर बलभद्र सिंह चहलारी वहीं डटे रहे। अंग्रेजों ने तोपों से गोलों की झड़ी लगा दी, जिससे हजारों साथियों के साथ राजा बलभद्र सिंह भी वीरगति को प्राप्त हुए। इस युद्ध में राजा बलभद्र सिंह चहलारी के साहस की अंग्रेज सेना नायकों ने भी बहुत प्रशंसा की है, पर इससे पराजय से भारत की स्वतंत्रता का स्वप्न अधूरा रह गया। भारत माता की जय।